So hello and welcome everyone, welcome to GRS Technical. आज इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ कि आप अपने थंबनेल के लिए अपने फ़ोटोज़ को किस तरीके से एडिट कर सकते हो। सो, बिना समय गंवाए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगती हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गंवाए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले आपके मोबाइल में एक ऐप को डाउनलोड करना होगा, इंस्टॉल करना होगा, तभी जा करके आप अपने फ़ोटोज़ को एडिट कर सकते हो। तो उसके लिए हम सबसे पहले चले जाएंगे अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में एंड प्ले स्टोर में जाने के बाद हमको सिंपली यहाँ पे सर्च करना है Photoroom. जैसे ही हम सर्च करेंगे Photoroom तो आपके मोबाइल में कुछ इस तरीके से इंटरफेस शो होगा। सो यहाँ पे मैंने अपने मोबाइल में ऑलरेडी इसको इंस्टॉल कर रखा है एंड ये बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है जो कि आपके थंबनेल को अट्रैक्टिव बनाने में मदद करता है। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर रखा है, तो सिंपली इसको हम ओपन कर लेंगे। जैसे ही इसको हम ओपन करते हैं तो हमको कुछ इस तरीके से इंटरफेस शो हो जाएगा। ये आप देख सकते हो, आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस शो हो जाएगा। तो सिंपली हमको ये प्लस वाला आइकन पर क्लिक करना है, जैसे कि हम काइनमास्टर में करते हैं, और उसके बाद सिंपली हमको कोई भी जो इमेज हम यहाँ पे एडिट करने वाले हैं उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं, मुझे इस वीडियो का थंबनेल बनाना है एंड इसके लिए मैंने ये फ़ोटो ऑलरेडी क्लिक करा हुआ है। सो मैं इसको एडिट करने वाली हूँ। तो इसके लिए हमको यहाँ पे कुछ इस तरीके से कर लेना है। यहाँ पे ऑलरेडी स्कैनर लगा हुआ है जो कि आपके पीछे के जो भी बैकग्राउंड है जो कि आपको नहीं चाहिए उसको ऑलरेडी यहाँ पे हटा देता है। सो आप यहाँ पे देख सकते हो कि मेरी जो बैकग्राउंड है वहाँ पे वो ऑलरेडी हट जा चुका है एंड इसके लिए आपको कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती है, वरना पहले तो बहुत ही ज़्यादा मेहनत पड़ जाता था। तो अगर आप फ़ोटो चाहते हो इस तरीके से एडिट करना तो फ़ोटो तो आप लोग इस तरीके से सेलेक्ट कर सकते हो। एंड अगर आपको थंबनेल के लिए चाहिए तो आपके सामने ये कुछ इस तरीके से पीएनजी जैसा आएगा, तो आपको कुछ इसको सेलेक्ट कर लेना है। एंड उसके बाद आपको ये ऊपर में इस तरीके से अपलोड का सो गाइज़, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे ऑलरेडी हमारा जो इमेज है वो आ जा चुका है। एंड यहाँ पे अपलोड का जो आइकन है उस पर क्लिक करके हमको सेव टू गैलरी कर लेना है, जिससे कि हमारे जो ये जो इमेज है, हमारी जो गैलरी है मोबाइल की उसमें सेव हो जाएगी। एंड उसके बाद हमको वापस अपने मोबाइल के गैलरी को ओपन कर लेना है। एंड ये देख सकते हैं, ये फ़ोटो मैंने क्लिक करा था थंबनेल बनाने के लिए और यहाँ पे ये एडिट होकर के यहाँ पे आ जा चुका है। सो, यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो फ़ोटो है वो अच्छे से आ गया है एंड ये मैं यूज़ करूँगी थंबनेल बनाने के लिए। तो बड़े ही आसानी से आप थंबनेल बना सकते हो अपने फ़ोटोज़ को इस तरीके से क्लिक करने के बाद। और गाइज़, अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो, पसंद आया हो तो उस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।